तो बहुत ज़्यादा सुना होगा आप लोगों ने algorithm के बारे में, बट ये algorithm एक्चुअल में होता क्या है ये बहुत ज़रूरी है जानना। तो अगर आपको कोई भी प्रॉब्लम सॉल्व करनी है तो आप उसका कुछ ना कुछ प्रोसीजर बनाओगे कि इस तरीके से प्रॉब्लम सॉल्व होगी, और उसके कुछ सेट ऑफ रूल्स बनाओगे कि इन रूल्स को फॉलो करके हम इस प्रॉब्लम को सॉल्व करेंगे। चाहे आप अपनी रियल लाइफ की बात करो, वहाँ भी कोई प्रॉब्लम आती है तो आप कुछ ना कुछ आपका प्रोसीजर होता है कि जब भी ये प्रॉब्लम आएगी ऐसे सॉल्व करना है, इस रूल को फॉलो करना है। तो इसी को हम लोग बोलते हैं एक algorithm, और कुछ नहीं होता algorithm. एग्जाम्पल, आपको 10 पोस्ट फैच करने थे 1 मिलियन पोस्ट के अंदर से, लेकिन कुछ पर्टिकुलर यूज़र की प्रेफरेंस के अकॉर्डिंग आप फैच करना चाहते हो, तो आपने एक algorithm सेट करी होगी कि भाई जो मेरी पोस्ट है वो मुझे फैच तो करनी है लेकिन यूज़र की प्रेफरेंस के हिसाब से करनी है। क्या चीज़ उसमें ज़्यादा मैटर करती है कि ऐसी पोस्ट जिसके व्यूज़ ज़्यादा हों, जिसकी आ, कहना चाहिए कि जितने लोगों ने पोस्ट देखी उनमें से लाइक ज़्यादा लोगों ने करा हो। तो बहुत सारे फैक्टर्स हो सकते हैं जो आपने अपने हिसाब से डिसाइड कर रखे कि हाँ ये चीज़ जिस जिसके अंदर मिलेगी उसको मुझे सबसे ऊपर दिखाना है, ये चीज़ जिसमें सबसे कम मिलेगी उसको सबसे नीचे दिखाना है। तो ये रूल्स आप डिसाइड करोगे, प्रोसीजर आप बनाओगे, सब कुछ आप डिसाइड करोगे अपनी algorithm में। इसी तरीके से आपकी होती है सर्च इंजन algorithm, जैसे गूगल की है। तो वहाँ पर क्या है, आप एक सर्च स्ट्रिंग के अकॉर्डिंग डेटा को दिखाना चाहते हो, लेकिन अगेन वही चीज़ आती है कि भैया कौन सी वेबसाइट ऊपर दिखती है कौन सी नीचे दिखती है, वो बहुत सारे फैक्टर्स के ऊपर डिपेंड करता है। तो वो उसी को हम एक algorithm बोलते हैं। अब हो सकता है आपकी एक छोटी सी साइट है, ज़्यादा बड़ा सर्च इंजन नहीं है, तो आपने गिनती के 3-4 फैक्टर हैं जिसके अकॉर्डिंग आप डिसाइड करते हो कि कौन सी चीज़ ऊपर आनी चाहिए कौन सी नीचे आनी चाहिए, यानी कि सॉर्टिंग होनी कैसे चाहिए। और हो सकता है आपका बहुत टिपिकल वे हो, तो वो आपके ऊपर डिपेंड करता है आपके algorithm कितनी ज़्यादा कहना चाहिए कॉम्प्लिकेटेड है या कितनी ज़्यादा ईजी है समझनी। देन यहाँ पर ये इसके लिए हम लोग जैसे कि अभी मैंने बताया जो भी रूल्स सोचेंगे जो भी सॉल्यूशन सोचेंगे उसी को हम बोलेंगे एक algorithm.